madhyapradesh में आगामी 12 मार्च से पंचायती राज खत्म हो जाएगा, जिसके बाद सभी ग्राम पंचायत में भार साधक नियुक्त हो जाएंगे। इसी के चलते रतलाम जिले के सभी सरपंचों ने मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम ज्ञापन सौंपा है। इस दौरान विरोध कर रहे सरपंचों ने कहा कि कमलनाथ सरकार ने अपने वचन पत्र के बिंदु क्रमांक 32 में पंचायतों को अपने अधिकार वापस देने और सशक्त बनाने का वचन दिया था, परंतु हमें दुख है कि सरकार बनने के बाद पंचायतों की विकास निधि सरकार ने रोक ली, साथ ही जनप्रतिनिधियों को मिलने वाला वेतन और भत्ता तक रोक लिया गया है। इस दौरान सभी ने जमकर नारेबाजी भी की।
ग्राम स्वराज अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। ग्राम स्वराज अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे।
वहीं सभी सरपंचों ने कार्यकाल बढ़ाने और वेतन भत्ता जल्द देने की मांग की है।
हम माननीय मुख्यमंत्री जी से आपके माध्यम से ये अनुरोध करते हैं कि भार साधक अधिकारी अगर नियुक्त होते हैं तो कहीं न कहीं पंचायत का विकास ठप हो जाएगा। नरेगा, पेयजल व्यवस्था अन्य जैसी महत्वपूर्ण योजना है जो शासन और ग्रामीणवासी उसी के ऊपर निर्भर हैं, वो सारी ठप हो जाएगी और जो ग्रामीण विकास है वो वहीं के वहीं रुक जाएगा।
किस आधार पर आप कह सकते हैं कि ठप हो जाएगा?
अब आज जो गर्मी का सीजन आ रहा है, गर्मी के सीजन में पानी सबसे महत्वपूर्ण चीज है। अगर सबसे भुगतान अगर होता है पंचायत में तो वो डोंगल के माध्यम से होता है, और डोंगल अगर आज सरपंच का हटा और जो भार साधक अधिकारी आया उसका डोंगल एक्टिवेट होने में 2 से 3 महीने लगते हैं।
इस दौरान सभी ने मांग पूरी नहीं होने पर त्रिस्तरीय पंचायती राज संगठन के बैनर तले आंदोलन करने की चेतावनी भी दी। JSR times के लिए रतलाम से कीर्ति वर्रा की रिपोर्ट।